हेलो गाईज मैं पायल वेलकाम टू डी एंडी न्यूज हर एक दिन की नए खबरे पाने के लिए इस चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए दोस्तो बॉलिवड में कुछ ऐसे सेलिबरेट कपल है जिनके बीच की समझदारी देखनी लायक होती है बले ही रितिक रोशन और सुजैन खार के बीच तलाक हो गया हो लेकिन इन दोनों के बीच के अंडरस्टेंडिंग अभी भी देखनी लायक है रितिक और सुजैन ने इस कपल के तलाग की खबरों के पीछे कहीं तरह की अटकले भी लगाय जा रही थी। जहां रितिक का नाम कंगना रनोत के साथ जोड़ा जा रहा था, वहीं सुजैन का नाम अर्जुनरामपाल के साथ जोड़ा गया था। हाला कि दोनों ने ही इन खबरों का खंडन भी किया था। सुजैन से तलाग के बाद रितिक रोशन ने फिल्म फेर को दिये इंटरिवू में कहा था, कि अब वें दोबारज शादी के बारे में सोच भी नहीं सकते। रितिक ने कहा आज मैं तो बारत शादी के बारे में भी सोच नहीं सकता हूँ मैं खुद को संतुष्ट और शांत महसूस कर रहा हूँ वैसे बतादी की तलाक के बाद भी रितिक और सुजैन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं अभी भी ये दोनों कहीं प्रबार बच्चों क के साथ फैमली टृफ पर सात नजर आते हैं यई नहीं जब गंगनर रितिक के साथ रेलेशन्षिप के होने का दावा करते हुए उन पर धोका देने का रोप लगाया था तब भी सुजैन ने रितिक कही साथ दिया था कोरोना में वे लोकडाउन के दोरण भी सुजैन अपने बच्चों के साथ वक्त बिताने के लिए रितिक के घर पर ही रुकी हुई थी